संगम नगरी prayagraj में बाढ़ अब मुसीबत बनती जा रही है। नदियाँ खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। बाढ़ के कारण पानी रिहायशी इलाकों में बने घरों में घुस चुका है और लोगों के लिए मुसीबत बनता जा रहा है। जहां घर में खड़ी कार, साइकिलें और तमाम सामान पानी में डूब रहे हैं। वहीं सैकड़ों मकानों में बाढ़ का पानी तबाही मचा रहा है। चोरी के डर से लोग घर की छत पर रहने लगे हैं। घरों में फंसे बाढ़ पीड़ित अब सरकारी मदद का इंतजार कर रहे हैं। घरों में पानी भरने के कारण बच्चे नाव से स्कूल जाने को मजबूर हैं। ये बगाड़ा इलाका है जहां बाढ़ ने कहर बरपा रखा है। हर तरफ यहाँ पानी पानी नजर आ रहा है। नाव ही कहीं आने जाने का एकमात्र सहारा बचा है। बच्चे नाव के सहारे स्कूल जा रहे हैं और नाव से ही वापस आकर सीढ़ियों के सहारे घर में दाखिल हो रहे हैं। वजह है कि इनके मकान में पानी भर गया है। जिन गलियों में गाड़ियां फर्राटे भरती थीं, आज वहां नाव चल रही हैं। कार, साइकिलें, ट्रांसफार्मर और तमाम सामान पानी में डूब गए हैं। घरों में हर तरफ पानी पानी नजर आ रहा है। बाढ़ के कारण इंसान हो या जानवर सभी परेशान हैं। घरों में चोरी ना हो इसलिए लोग अपना घर छोड़ नहीं रहे हैं। इस कारण लोगों ने अपना बसेरा घरों की छतों में बना लिया है। प्रशासनिक अमला लोगों की मदद के लिए हर संभव मदद का प्रयास कर रहा है, लेकिन कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनको अभी तक सरकारी मदद नहीं पहुंच पाई है। गंगा और yamuna दोनों नदियां उफान पर हैं। दोनों नदियां डेंजर लेवल को पार कर चुके हैं और अब ज़बरदस्त तबाही मचाने लगी हैं। नदियों में आए उफान की वजह से अकेले शहरी इलाके की तीन दर्जन से ज़्यादा मोहल्ले में बाढ़ का पानी घुस गया है। एनडीआरएफ ने बाढ़ में फंसे 26 लोगों को निकालकर सुरक्षित स्थानों पर पहुंचा दिया है। बाढ़ के कारण कई मोहल्ले पानी से घिर गए हैं, जिनमें दारगंज, छोटा बगाड़ा, बड़ा बगाड़ा, करेला बाग, गौस नगर, गंगानगर, अशोकनगर, द्रौपदी घाट, नीवा जेके कॉलोनी समेत तीन दर्जन से ज़्यादा मोहल्ले तालाब बने हुए हैं। कई इलाकों में तो मकानों की पूरी एक मंजिल तक डूब चुकी है। अब तक करीब सत्ताईस सौ से ज़्यादा लोग और चौदह बाढ़ राहत शिविरों में शरण ले चुके हैं। ऐसे में गंगा और yamuna नदियां 36 मीटर का लेवल पार कर सकती हैं। डीएम ने बाढ़ में फंसे लोगों से अपील की है कि समय रहते सभी लोग सुरक्षित स्थानों पर चले जाएं। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।